और साथ ही राजस्थान से एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गई है, मुन्नी जी ने हमें कॉल किया है, मुन्नी जी पूछी अपना प्रश्ण मुन्नी जी आप हमें सुन पा रहे हैं? चलिए लगता है इन से हमारा संपर्क तूट गया है, एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गए है, हलो? नमस्कार जी नाम बताएं मेरा नाम रविंद्र भालगार है, मैं अलवर अजिस्थान से गोड़ रहा हूं सवाल करें अवाल यह मेरे गले में ना, वो मस्कुलर खिचाव होता है, कभी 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 दें जी और हलका बार के तरफ पेंड बेरेता है, अब वो भी इस्थिर नहीं है कि एक पॉइंट लोग अभी बदलता रहता है जी और यह मेरे करिएगे तीन-चार मेने से है जी जादा होता है ठीक है अच्छा देखिए अगर यह मस्कुलर है तो आप एक्सरसाइज बता देता हूँ और यह अगर अंदरूनी प्राबलम है तो एक मेन नस्खा भी बताता हूँ पहले आप एक्सरसाइज करें ऐसे बैठें ऐसे ऐसे दो मिनट रोज करें ठीक है और ऐसे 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 2 मिनट रोजाना करें और 10 दिन लगा तार करें 10 दिन में अगर कुछ रिजल्ट आ जाए समझगीजिए मस्कुलर है असाने चला जाएगा महीने दो महीने यह अक्सेसाइज करने पड़ गी 5 बार गरम पानी पीएं दिन में 5 बार फुब गरम जैसे चाए पीते हैं ऐसे गरम पानी पीजえば और मेथि लीजे मेथि ऐसे 500 गराम के खरीब और उसमें 100 गराम नमक कलोंजी मिला है लूप कुरूंजी एक नमग आता है, जो कालोंजी से निकाला जाता है, इससे रसायन कालोंजी कहते है, इसमें सो गरम मिला के आधा आधा चमस्य तीनो टाइम गरम पानी से लेँ, तो आपको फाएदा मुमकिन है. जे वाके में उमीद करते हैं कि आपको अपर समस्या का नेदान मिल चुका होगा, एक और दर्शक है, अनल जी ने हमें कॉल किया है बिहार से, अनल जी सवाल पूछ सकते हैं कितनी उमर है आपकी? 27 ताइस पर ठीक है, बिल्कुल निल है या कुछ है? एक दम नहीं है, ठीक है, तो दीकिए जिनके बिल्कुल भी किटाणू नहीं होते, उनके भी इसकिन में 5% पाए जाते हैं, लेकिन ये रोग है बड़ा मुश्किल, इसमें आदमे ठक जाता है, इलाज कराते हैं, लेकिन मैं आपको नसका बताऊंगा, दीकिए जितनी भी ये लुआव वाली चीज़े ना, राले वाली चीज़े, जिसे भिंडी, कच्ची भिंडी आप खा सकते हैं, रोजाना दो, कच्ची भिंडी बिल्कुल, और ये जो पंजाबी लोगों में अक्सर खाते हैं, राजमा, ये रोज एक दो कटोरी खाया करें, ये वेजी टेबिल के इलाज हैं, और इसके मुतालिक दवाएं भी बहुत आती हैं, युनानी में, आप उनका भी उप्योग कर सकते हैं, पहले घरे लोगों इलाज करें, जब अगर नहीं हो, तो फिर आप युनानी इलाज ले सकते हैं, और काफी टाइम लगेगा, लेकिन कुछ फायदा होना, जड़ा सा फायदा अगर आपको हो जाएं, पूरा फायदा हो सकता है, जी, सीमा जी हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद है, उत्तर प्रदेश से इन्होंने हमें कॉल किया है, सीमा जी क्या सवाल करना चाहती हैं? मैं उत्तर प्रदर से बोल रही हूं, जी, हमारी हाथ दुखते हैं, जी, कुछ में तावाल नहीं पकड़ा जाता है, बस हाथ में से जों में पकड़ते हैं, गिर जाता है, कब से यसा होता है और एज कितनी है? एज कितनी है, बटा आप अपनी एज बताईए, टेलिविजन के आवाज अगर आप बंद कर दें तो बड़ी असानी हो जाएगी, ठीक है, अच्छा देखिए, मेरी तरह बैठें, ऐसे बैठ जाईए, और ये एकसरसाइज, आपको रोज़ाना, रोज़ाना करनी है, दो तीन मिनट, एक साथ तो कोई भी नहीं कर सकता, तो एक एक मिनट करके, तीन मिनट करें पूरे दिन में, और ऐसे, ऐसे, ये तो तीन मिनट करें, हो सकता है, आपको दवा की जरुरत ही न पड़े, और वज़न न उठाएं, कुछ दिन बहुत महनत न करें, उन हातों से, जरुरत पड़े दो कैफिल्टी केर ले सकते, दिन में दो बार नाचते और खाने के बाद, कैफिल्टी केर, और वज़न बिल्कुल न उठाएं, इलाज जब तक आप करेंगे, वज़न न उठाएंगे, इनसे ज्यादा, तो आपका ठीक होना मुम्किन है, जहां वाकई में तो वज़न नहीं उठाना है, और उसके बाद, ये पॉसिबिलिटीज बहुत ज्यादा है, कि आपकी परिशानी जो है, काफी हद तक दूर हो जाएगी, और साथ ही अपने तमाम दर्शकों के लिए ये भी बता दें, कि जब आप हमसे कोई नुस्खे जानते हैं, हकीम सहाब अगर आपको कोई दवाई बताते हैं, तो ऐसे में उसे आजमाना बेहद ही जरूरी है, जितने समय के लिए बताई जाए, जिस खुराप में बताई जा है, उसे जरूर आपको अपनाना है, ये भी आपको बता दें, कि हकीम सहाब बहुत ज्यादा व्यस्त रहते हैं, लेकिन उसके बावजूद आपके लिए समय निकालते हैं, तो आपका क्या फर्ज है, कि जो भी नुस्खा है, जो भी दवाई है, आपको खानी है, समय पर खा होने के बाद, आपको हमारे स्काइकर में कॉल करके अपना फीडबैक भी जरूर देना है, एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गई है, मुन्नी जी ने हमें कॉल किया है, मुन्नी जी सवाल कर सकती हैं, आप गैस होता पेट में बहुत जिना से गैस होता, गैस, इनके पेट में गैस होती है, ठीक है आप, गवर से सुनिए मेरी बात, गैस का डुश्मन है एक नस्खा जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, और वो अच्छा फाइदा करता है, एक दू दिन से ही फाइदा शुरू हो है, आप समझ लें कि आपको करना क्या है, मेती पांच सो ग्राम लेकर पौडर बना लें, और एक आता है, जैतून का रसाइन, इसे जैतून का रसाइन हिंदी में कहते हैं, इंग्रिश में कहते हैं, एस्टेक जैतून, और हम आसान लेंग्वेज में कहते हैं, नमक जैतून ये देखने में नमक जैसा होता है जायके में नमक जैसा नहीं होता स्वाद में नमक जैसा नहीं होता इसको 100 ग्राम 500 ग्राम मेती दाने में मिला कर पॉडर बना लें और अदा अदा चम्मच छोटा चाय का चम्मच दिन में 3 बार खाए खाने से पहले खाएं तो ज़्यादा बेहतर है, खाने के बाद भी खा सकते हैं, आपकी समस्या का निदान मुम्किन है एक और कॉलर है हमारे साथ परशू राम जी ने हमें कॉल किया है मधुभनी से, उनकी समस्या क्या है आईए जानते हैं, जी सवाल करें अपना देखें हम आपसे घुजारिश करना चाहेंगे, आपसे रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि आपका ओडियो जो है काफी कम है, थोड़ा सा जोर से बताएं क्या परिशानी है आपके साथ जी परनाम परनाम जाद जी आद आप टेलिविजन की आवास कम कर जी प्लीज ठीक है ठीक है दिखिए बहुर से सुनिये, आप टेलिविजन की आवास बढ़ा रखिए आपने, अब बढ़ा लिजे जितनी चाहें देखिए अभी मैं हर प्रोग्राम में तीन चार बार कमसकम ये निसका बताता हूँ, ये इतना अच्छा कारिय करता है कि लोग की पुरानी से पुरानी परिशानी का निदान हो जाता है। लेकिन जरूरी है समझना कि मैं क्या कह रहा हूँ, मेथी का दाना हर किचन में, हर रसुई में होता है, ये पांच सो ग्राम लेकर पौडर बना ले, और सो ग्राम आपको एक रसायन लेना है जिसको जैतून का नमक कहते हैं, आसान लेंग्वेज में जैतून का नमक, ये नम जैसा होता है देखने में, लेकिन नमकीन नहीं होता, और जैतून का नमक, सो ग्राम भी आपको मिल जाए, ये अस्टेक जैतून ये रसायन जैतून भी कहते हैं, इसमें मिलाकर आप आदा आदा चम्मच, तिनों बार खा सकते हैं, खाने के पहले बہتर है, बाद में भी खा सकते हैं इसमें तासीर यह है कि उसी दिन से आपको फाइदा शुरू हो जाता है और रोजाना बहुत सारा फाइदा होता है और आदमी जल्दी अच्छा हो जाता है लेकिन आप से निवैदन है कि आप जल्दी भी अच्छे हो जाएं तो आप इसको पूरा खा लें जो मैंने 600 आपको बीमारी दुबारा नहों सके और नाकपुर से एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गये हैं सूरेज जी ने हमें कॉल किया है सूरेज जी प्रेश्न करें आप जी तर मुझे जुकाम की एलर्टी रही है पिछले चार-पाच सालों से सूरेज बता जी बिटा आपकी हमारी के माहौल में ऐसे लोग बहुत खैर लगें अपना पांच बार गरम पानी जरूर पिए और सोशल डिस्टेंस का खैर लगें सेनिटाइजर जरूर करें लोगों से जरा दूर रहें और माजून आर केर सुबा शाम खाएं और पांच महीने तक खाएं खटी चीज बिल कमी होती है उसको यह परिशानी रहती है खटी चीज ऐसे लोगों को नहीं खानी चाहिए और इम्यूनिटी की दवा तो हर शख्स को इस वक्त खानी चाहिए अगर माजून आर केर मिल जाती है तो सुबा शाम गरम पानी से खाली पेट और रात को सोते वक्त जरूर खाएं जल्दी भी फायदा हो जा तो पांच महीने तक खाएं कम असकम ताके आप इस बीमारी से निजात पा सकें जी राजकुमार जी इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद है बेहार से उन्होंने हमें कॉल किया है राजकुमार जी क्या परिशानी है आपके साथ नमस्क कि दिना आके उमर फिटी जी तो ठीक है मैं यह जी है आप अपना खूब ख्यार लखें और इस उमर के बाद यह तकलिफें आती हैं ती एक तो इलाज वह है जो आप कर रहे हैं दबा खाये जाओ और जीए जाओ एक इलाज युनानी है जिसके बाकाइदा सेवन से हम पूरी तना ठीक हो जाते हैं लेकिन इसमें टाइम लगता है गौन्द सियाह नाम का एक पदार्द आता है गौन्द आता है जो काले रंग का होता है काला गौन्द भी कहते हैं यह असली लेना जरूरी है बहुत कड़वा होता है लेकिन बहुत सुबा आदा गिराम शाम लिया करें खाने के बाद और मेहनत करना छोड़ दें और आपके घर में अगर वेस्टन टॉयलेट नहीं हो तो वो उसका जरूर लगवाएं इस उमर में और ये इलाज में वेस्टन टॉयलेट ये कुर्सी वाला बातरूम होना जरूरी है हर घर में और ये आप सौ ग्राम भी अगर आपको मिल गया तो ये अपने खतम होने से पहले आपके रोग को खतम करने की सलायत रखता है जहां तो लगातार हम अपने तमाम दर्शकों तक जानकारी पहुंचा रहे हैं और ये भी आपको बता दें कि युनानी पध्धिती की अगर बात की जाये तो इसके कोई साइड एफेक्ट नहीं होते हैं और इलाज थोड़ा सा लंबा जरूर हो सकता है लेकिन सबसे बड़ से किस तरह से आप चुटकारा पा सकते हैं एक और दर्शक है राकेश जी ने हमें कॉल किया है गाजियाबाद से राकेश जी सवाल पूछ सकते हैं नमस्कार जी एक तो मेरे भुटनों में और कमर में और पैरों में चलने में दिक्कत आती है जी क्या क्या उम्र है आपकी मेरी उमर बाकट डाले जी और एक तो चलने में बैठने में उठने में दिक्कत आती है और पिशाब करने में रुक रुक कर आता है और जलन रहती है पिशाब में जी चीक है तो पिशाब के लिए तो रोज एक नारियल पानी पिया करें बड़ा सानारियल तो पशाप की परिशानी जा सकती है असानी से और इस रोग के लिए आप या तो नस्खा खुद बना लें या मैं दवा भी बता देता हूँ नस्खा यह है के काला गौन एक बड़ा कामियाब गौन कहला जाता है जिसे गौन सिया भी कहते हैं काला गौन इंतहाई कड़वा होता है और मिल से मुश्किल से नकली भी बहुत मिलता है तो असली काला गौन अगर मिल जाए तो खाली सो ग्राम खरीद लें सुबा शाम आदा आदा ग्राम पानी के साथ या बगर चर्बी के दूट के साथ या शुगर नहीं है तो जूस के साथ भी या कभी पानी कभी जूस कभी दूस से ले सकते हैं तो आँ सबर करना पड़ागा ये पाश साथ दिन के बाद फाइदा शुरू करता है और ये सुगराम खतम होने से पहले रोग मुक्त करने की सलाईयत रखता है